आज हम बात करने वाले हैं कि आप अपने फ़ोन का बैक बटन चेंज कैसे कर सकते हैं, यानी कि अपने फ़ोन का बैक बटन अगर आप लेफ़्ट में लाना चाहते हैं या फिर राइट में लाना चाहते हैं तो कैसे ला सकते हैं, यानी कि इसकी लोकेशन को कैसे चेंज कर सकते हैं, लेफ़्ट राइट कर सकते हैं। आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। बैक बटन चेंज करने के लिए अपने फ़ोन में सबसे पहले सेटिंग्स को ओपन करिए। सेटिंग्स में आने के बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे और नीचे स्क्रॉल करने पर एक ऑप्शन आपको मिलेगा होम स्क्रीन। तो होम स्क्रीन के ऑप्शन पे क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद ऐसा इंटरफेस आएगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं एक ऑप्शन आपको सेटिंग्स में सर्च करना होगा सिस्टम नेविगेशन नाम का। अगर आपको ये ऑप्शन नहीं मिलेगा तो सेटिंग्स में आकर आप डायरेक्टली सर्च सेटिंग्स पे क्लिक करके सर्च करिए सिस्टम नेविगेशन। अब उसके बाद इस पर क्लिक करिए तो यहाँ पर आपको सिस्टम नेविगेशन सेटिंग्स को सर्च करने के बाद इस पर क्लिक करने के बाद ऐसा इंटरफेस मिलेगा। अब यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिलेगा जेस्टर्स, तो इसे आप सेलेक्ट करके देख सकते हैं। आपका बैक बटन यहाँ पर इस टाइप से साइड में आ जाएगा, यहाँ से आप इस टाइप से बैक कर सकते हैं। अगर आपको बटन्स की ही लोकेशन को चेंज करना होगा तो एक ऑप्शन आप देख सकते हैं, ये अभी राइट में है और मिरर बटन्स का ऑप्शन आपको मिलेगा। अगर आप इसे बंद करेंगे तो ये लेफ्ट में आ जाएगा, अगर आप मिरर बटन्स को चालू करेंगे तो ये राइट में आ जाएगा। ये सेटिंग्स किसी दूसरे फ़ोन में देख लेते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं इस फ़ोन में सेटिंग्स में जाते हैं और यहाँ पर डायरेक्टली दे रखा है सिस्टम नेविगेशन, इस पर क्लिक करेंगे और आप देख सकते हैं नेविगेशन जेस्टर सेलेक्ट करके आपका ये साइड में आ जाएगा और एक ऑप्शन आपको मिलेगा order and styles of navigation keys, इस पर क्लिक करिए और आप देख सकते हैं ये अभी राइट में है बैक बटन। अगर हम इसे सेलेक्ट करेंगे तो ये हमारा बैक बटन लेफ्ट में आ जाएगा और यहाँ पर इसका स्टाइल चेंज कर सकते हैं, यहाँ से आप देख सकते हैं इस तरह से। तो हो सकता है आपके फ़ोन में ये वाली सेटिंग्स होगी, तो दोनों मैंने आपको सेटिंग्स बता दी है, आप दोनों को यूज़ करके अपने फ़ोन में ये सेटिंग्स कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।